सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are good और या फिर से आपका स्वागत है हमारे अपने चैनल NB Commerce hub में। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं 4 ईयर इंटीग्रेटेड बीएड के बारे में हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे जैसा कि आप सबको पता है, अभी तक जो आपकी बीएड की डिग्री होती थी वो 2 ईयर की होती थी। पहले सबसे पहले ये 1 ईयर का प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था, राइट, आप सभी को याद होगा। उसके बाद इसको 2 ईयर का कर दिया गया था। अब इसको इंटीग्रेटेड फॉर्म में कर दिया गया है, मतलब अब आपको इसके अंदर बैचलर की डिग्री अलग से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे ही आप ट्वेल्थ पास यहाँ पे करते हैं, उसके बाद आप या तो B A B Ed, B A B Ed की डिग्री आपको मिल जाएगी, या फिर बी कॉम बी एड आप कर सकते हैं, या फिर बी एस सी बी एड आप कर सकते हैं। तो मतलब इसके अंदर जो आपके एक साल का टाइम है वो यहाँ पे बचेगा एटलीस्ट, क्योंकि इसके अंदर आपको पता है कि graduation में हमारे 3 साल लगते हैं और बीएड में हमारे 2 साल, तो टोटल 5 साल का टाइम पीरियड लगता है। बट इंटीग्रेटेड के अंदर आपको 4 साल के अंदर ये दोनों डिग्री आपको मिलेंगी इंटीग्रेटेड प्रोग्राम के तहत, राइट। तो उसी के बारे में हम लोग समझेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना ना भूलें। कोई क्वेरीज होती है तो आप कमेंट्स में कमेंट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स के अंदर। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये नोटिस आपका 26 तारीख को आया हुआ था, यहाँ पे एनटीए की वेबसाइट पे अवेलेबल है। अगर आपको नहीं मिलेगा तो कमेंट्स में मैं यहाँ पे उसका लिंक दे दूंगा, आप मुझे बता देना। यहाँ पे बोला गया, देखिए, inviting online application for national common entrance test 2023 for admission to 4 year integrated teacher education programme. Basically जो बीएड था उसको नाम चेंज करके यहाँ पे 4 year integrated teacher education programme कर दिए गए हैं, यानी कि आईटीईपी कर दिया गया है। और इसके अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको हम समझते हैं। देखिए यहाँ पे बोला गया है, the national testing agency has been entrusted with the responsibility of conducting the national, uh, national common entrance test and inviting appli-, online application of the national common entrance test for admission of the 4 year integrated B Ed uh, sorry teacher education programme in selected central state universities institution including IITs, NIITs, REI, RIE या government colleges for academic session 2023-24। अब इसके अंदर क्या चीज़ें हैं कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ का लिस्ट भी आपको मैं लास्ट में दिखाऊंगा। तो उन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर अगर आपको इंटीग्रेटेड प्रोग्राम के अंदर एडमिशन लेना है तो आपको एनटीए का ये एग्ज़ाम पास करना पड़ेगा, क्योंकि अब जो वो आपका टाइम था 2 ईयर वाला, वो टाइम आपका ऑलमोस्ट अभी वो प्रोग्राम चलेगा, ऐसा नहीं है कि आपका वो 2 ईयर वाला प्रोग्राम नहीं है, वो भी चलेगा साथ में, बट इंटीग्रेटेड भी चलेगा। अगर आपको इंटीग्रेटेड के अंदर एडमिशन लेना है, इंटीग्रेटेड बीएड आपको करना है, तो उसके अंदर आपको ये एनटीए की वेबसाइट पे अप्लाई करना पड़ेगा, उसका एग्ज़ाम आपको देना पड़ेगा, राइट। क्योंकि अभी तक जो ट्रेडिशनली आपने देखा था 2 ईयर प्रोग्राम के अंदर क्या होता था, यूनिवर्सिटीज़ अपना एग्ज़ाम कंडक्ट करती थी, एंट्रेंस कंडक्ट करती थी, और उसके बेसिस पे यहाँ पे आपसे बेसिकली आपको सिलेक्शन दिया जाता था, मतलब कॉलेजेस अलॉट होते थे। तो वो सारी चीज़ें अब यहाँ पे इंटीग्रेटेड के अंदर थोड़ी सी चेंज हो जाएंगी। स्कोर बेसिकली आपका इस टेस्ट में अपीयर होने के बाद आएगा। तो ये जिम्मेदारी एनटीए को यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को दी गई है। ठीक है बात, जो कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्स कराता है, नेट के एग्जाम कराता है, जेई के एग्जाम्स कराता है, सीयूईटी के एग्जाम यहाँ पे होते हैं। तो बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स हैं जो एनटीए करवा रहा है, तो ये एग्जाम भी एनटीए को यहाँ पे दिया गया है। अब इसके अंदर आपको बेसिकली इसके अंदर इंपॉर्टेंट जो डेट है इसको स्क्रीनशॉट भी रख लेना है और ये सारे डेट आपको याद रखनी है। ऑनलाइन सबमिशन जो होना है आपका ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जून से स्टार्ट हो गया था और नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई 2023 तक चलेगा आपका up to 11:30 P M. Last date of the successful transaction of the fee through आपका रहेगा नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई, मतलब 19 जुलाई तक ही आप फीस को भी सबमिट कर पाएंगे। करेक्शन होगा आपका 20 जुलाई और 21 जुलाई, दो दिन आपको करेक्शन के लिए यहाँ पे मिलेंगे। Announcement of the city examination ये बाद में आपको बताया जाएगा। डाउनलोडिंग तो एडमिट कार्ड आपको 3 दिन पहले, जब भी आपका एग्जाम होगा उससे 3 दिन पहले आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। डेट ऑफ एग्जामिनेशन अभी अनाउंस नहीं किया गया है और बाकी की चीज़ें भी अभी अनाउंस नहीं की जाएंगी, राइट। तो ऑफिशियल वेबसाइट देख सकते हैं, ये है W W W dot N T A dot A C dot in, ठीक। या आप समर्थ पोर्टल पे भी जा सकते हैं, जो जो एग्ज़ाम आप बेसिकली जो रजिस्ट्रेशन है वो समर्थ पे भी कर सकते हैं। समर्थ पोर्टल पे H T T P S dot double slash N C E T dot Samarth dot A C dot in, तो ये वेबसाइट है यहाँ पे, तो इसको आप चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे मीडियम की बात की गई है कि मीडियम आपका कौन-कौन से एग्ज़ाम में रहने वाला है, मतलब जो ये एग्ज़ाम होगा आपके किन किन मीडियम में कौन-कौन सी लैंग्वेज में होगा। तो इसके अंदर आपके अलग-अलग लैंग्वेजेस हैं, जैसे आपकी इंग्लिश हो गया, हिंदी है, असमी है, बंगाली है, गुजराती है, कन्नड़ा है, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। तो ये एग्ज़ाम है, इन एग्ज़ाम्स में मतलब आपका एग्ज़ाम होगा, इन लैंग्वेज में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। स्कीम की बात कर लेते हैं, क्या क्या इसके अंदर सब्जेक्ट आपका, मतलब आपका सब्जेक्ट मैटर क्या क्या रहने वाला है, क्या क्या क्वेश्चन इसके अंदर आपके पूछे जाने वाले हैं, किस किस चीज़ से क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। तो इसके अंदर पूरा बाइफर्केशन आपको दिया गया है। अगर मैं टोटल क्वेश्चन की बात करूं सबसे पहले तो इसके अंदर 160 यानी कि 160 क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, जो कि सारे के सारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे। अब ये 160 क्वेश्चन कहाँ कहाँ पर से पूछे जाएंगे उनकी हम बात कर लेते हैं। अगर आप देख पाएंगे इसमें तो ये डिटेल में दिया गया है। पहले सेक्शन फर्स्ट की बात करते हैं। सेक्शन फर्स्ट के अंदर लैंग्वेज की बात करी है। इसके अंदर लैंग्वेजेस में आपको 33 डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं, उसमें से एटलीस्ट आपको इसके अंदर दो लैंग्वेज को चूज करना पड़ेगा और हर लैंग्वेज से आपके 20 क्वेश्चन आएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोग हिंदी और इंग्लिश चूज करते हैं तो उस केस में 20 इंग्लिश से आप क्वेश्चन आएंगे, 20 हिंदी से आपके क्वेश्चन आएंगे। You can choose other another language also, तो आप अदर लैंग्वेज भी चूज कर सकते हैं। तो इस केस में आपके 20-20 क्वेश्चन ईच लैंग्वेज से पूछे जाएंगे। पहली बात तो ये 40 क्वेश्चन आपके ये हो जाते हैं। सेक्शन 2 में यहाँ पे बात की गई है डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट है। अब ये डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट कौन से सब्जेक्ट है अभी मैं नीचे आपको दिखाऊंगा, सारी लिस्ट दी गई है इसके अंदर। 26 डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट इसके अंदर है।
Being offered under this section, a candidate may choose any three subject as desired by the applicable university या यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन। तो college के हिसाब से जिस इंस्टीट्यूशन में आप एडमिशन लेना चाहते हैं वहाँ पे कौन-कौन से लैंग्वेजेस चल रहे हैं उसके बेसिस पे यहाँ पे बेसिकली आपको तीन लैंग्वेज चूज करने पड़ेंगे। ठीक है, तो तीन लैंग्वेज चूज करने पड़ेंगे और यहाँ पे हर एक आपके डोमेन से 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Three domain specific subject are to be chosen. Each domain specific subject will have 25 question, यानी कि 75 टोटल इसके अंदर पूछे जाएंगे क्वेश्चन। ठीक, उसके बाद थर्ड सेक्शन आता है जो कि कंपलसरी आपका मैंडेटरी सेक्शन है, ये जनरल टेस्ट है। इसके अंदर 25 क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे जो कि सभी को करने हैं, इसके अंदर कोई चॉइस आपके पास में नहीं है। नेक्स्ट इसके अंदर आते हैं सेक्शन 4 में जो कि आपका टीचिंग एप्टीट्यूड है। इसके अंदर भी 20 क्वेश्चन आपके आएंगे जो कि कंपलसरी है, हर किसी को ये अटेम्प्ट करने हैं। तो ये दो, दो सेक्शन हैं, सेक्शन 3 और सेक्शन 4, ये तो आपका क्या है यहाँ पे मैंडेटरी है, बट बाकी के जो तीन दो सेक्शन ऊपर के हैं, सेक्शन 1 माने लैंग्वेज वाला सेक्शन और दूसरा डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट वाले, इसके अंदर आप अपने स्पेसिफिक सब्जेक्ट को प्लस लैंग्वेज को दोनों को चूज कर सकते हैं अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग, राइट। चलिए फिर यहाँ पे बात करते हैं हम लोग टेस्ट पैटर्न की बात करते हैं। तो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम आपका होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इसके अंदर आएंगे। मीडियम मैंने आपको बता दिया 13 लैंग्वेज इसके अंदर होंगे जो अभी हमने बात करी है ऊपर। और उसके अलावा इसके अंदर अगर सिलेबस की बात करी जाए तो सिलेबस आपका ये है, देखिए जनरल टेस्ट के अंदर तो आपको पता है जनरल नॉलेज आएगी, करंट अफेयर पूछा जाएगा, जनरल मेंटल एबिलिटी आएगी, न्यूमेरिकल एबिलिटी आएगी, क्वांटिटेटिव रीजनिंग आएगी, लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग इसके अंदर आएगी। अब डोमेन स्पेसिफिक के अंदर क्या आएगा आपको पता है, ट्वेल्व के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो आपका रहेगा, डोमेन सब्जेक्ट जो आपका रहा है उसके अकॉर्डिंग पूछा जाएगा। और लैंग्वेज में क्या क्या आएगा, लैंग्वेज में वही चीज़ें आएंगी जैसे आपकी लिटरेसी एप्टीट्यूड आएगा या वोकेबुलरी से क्वेश्चन आ जाएंगे, रीडिंग कंप्रहेंशन से क्वेश्चन आएगा, आरसी जो आपका पूछा जाता है पैसेज वगैरह, तो वो सारे क्वेश्चन इसके अंदर आने वाले हैं। तो ये पूरा का पूरा जो सिलेबस है वो आपका यहाँ पे कंसाइज किया हुआ है, इस सिलेबस को आप देख सकते हैं। और जनरल एप्टीट्यूड में बेसिकली जनरल में वही चीज़ें आती हैं, करंट अफेयर्स हो गया आपका या आपकी रीजनिंग वगैरह हो गई, कुछ आपके छोटे छोटे मैथ्स के क्वेश्चन हो गए, तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाएंगी। लॉजिकल रीजनिंग या फिर क्वांटिटेटिव रीजनिंग, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। और रजिस्ट्रेशन के लिए लिंक भी यहाँ पे दिया गया है, समर्थ पोर्टल पे आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये आपके सारे के सारे क्वेश्चन एमसीक्यू बेस होंगे, ये मैंने पहले ही आपको बता दिया है। अब यहाँ पे जो बात थी कि आपके लैंग्वेजेस कौन-कौन से हैं, तो लैंग्वेजेस की यहाँ पे बात हम लोग कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए लैंग्वेज फर्स्ट आपको दिया गया है, इसके अंदर टोटल जो कंसाइज किया गया उसको मैं बात कर रहा हूँ। लैंग्वेज फर्स्ट में ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे, लैंग्वेज टू में ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे, टीचिंग एप्टीट्यूड ट्वेंटी क्वेश्चन है और जनरल टेस्ट में ट्वेंटी फाइव है, डोमेन स्पेसिफिक में ट्वेंटी फाइव है और डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट टू में ट्वेंटी फाइव है। तो कुल मिला के ये है बात कि दो जो आपके हैं वो कंपलसरी हैं, टीचिंग एप्टीट्यूड और जनरल टेस्ट वाले, बाकी के आप चूज करेंगे। वो लिस्ट मैं आपको दिखाता हूँ जिसमें से आप चूज करेंगे। बाकी के इंस्ट्रक्शंस आप पढ़ सकते हैं इसके अंदर।
और ये पूरी पीडीएफ जो है मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो मैं उसका लिंक भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए, तो इंस्ट्रक्शन वगैरह सब कुछ दे रखे हैं, आप सभी को पता है फॉर्म किस तरीके से भरना है। तो बाकी ये हेल्पलाइन भी यहाँ पे दिया गया है, किसी तरह की कोई डिफ़िकल्टीज होती है तो आपके लिए हेल्पलाइन नंबर भी है और मेल वगैरह भी आपको दिया गया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसको आप रीड आउट कर सकते हैं। अब इसके बाद आगे चलते हैं तो आपको मिलेगा यहाँ पे कि सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं। लिस्ट ऑफ लैंग्वेजेस यहाँ पे आपको दिखेगा, list of languages, domain specific subject या general covered in N C E T twenty twenty three. तो सब्जेक्ट के अंदर सबसे पहले लैंग्वेज की बात कर लेते हैं। इंग्लिश है, हिंदी है, असमी है, बंगाली है, या इसी के साथ गुजराती, कन्नड़ा, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल और फिर तेलुगु, उर्दू है, ये सारी चीज़ें हैं। फिर अगर हम सेक्शन टू की बात करें, सेक्शन वन में जो मतलब आपके लैंग्वेज स्पेसिफिक थे, अरबिक है और Bodo, Chinese, Dogri, French, German, ये सारे सब्जेक्ट यहाँ पे दिए गए हैं। इसको आप सारे के सारे सब्जेक्ट अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अब उसके बाद सब सेक्शन टू की बात करें जिसमें कि डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट आपके थे, तो उसमें कौन-कौन से हैं, या तो आपका अकाउंटेंसी बुक कीपिंग हो सकता है, एग्रीकल्चर हो सकता है, एंथ्रोपोलॉजी हो सकता है, बायोलॉजी हो सकता है, बिजनेस स्टडीज़ हो सकता है, chemistry, environmental studies, computer science, economics हो सकता है, इंजीनियरिंग ग्राफिक्स, एंटरप्रेन्योरशिप हो सकता है, फाइन आर्ट्स हो सकता है, विजुअल आर्ट्स हो सकता है, या इसके अलावा ज्योग्राफी, हिस्ट्री, होम साइंस, ये सारे सारे सब्जेक्ट जो कि आपके ट्वेल्थ में बेसिकली हो सकते हैं, ट्वेल्थ लेवल पे जो जो सब्जेक्ट पढ़ाए जा सकते हैं, सभी सब्जेक्ट इसके अंदर होंगे। तो आपका जो डोमेन सब्जेक्ट है उसके बेसिस पे आप इसको चूज करेंगे। उसके बाद आपको पता है सेक्शन थ्री के अंदर टीचिंग एप्टीट्यूड तो आपका क्या है यहाँ पे, ये तो आपका कंपलसरी वाला पार्ट आ जाता है। और दूसरा अगर जनरल टेस्ट की बात करें, ये भी आपका क्या है, कंपलसरी वाला पार्ट है। तो इस तरीके से इसके अंदर आपको सिलेबस दिया गया है। ये टोटल आपको यहाँ पे जो बाइफर्केशन है वो भी आपको दिया गया है। तो यहाँ पे आपको समर्थ पोर्टल पे आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और उसके बाद जो ये टेस्ट आपका होगा एनटीए के द्वारा जो टेस्ट किया करवाया जाएगा उसमें आपको यहाँ पे अपीयर होना पड़ेगा। और ये जो टेस्ट होगा उसके बाद रिजल्ट आने के बाद बेसिकली ये सीबीटी बेस्ड टेस्ट आपका होगा, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका होगा। और इसके बाद आपका रिजल्ट आएगा, उसके बाद फिर आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया होगी। अब यहाँ पे uttarakhand के अंदर अगर हम बात करते हैं कौन-कौन से कॉलेजेस हैं लिस्टेड जो कि इसके टेस्ट के थ्रू आपको यहाँ पे एडमिशन मिलेगा, तो इसके अंदर आपको एक ही college दिखाया गया है, लेकिन इसके अंदर kumaununiversity भी इसके एम्बिट में कहीं ना कहीं आएगा, क्योंकि न्यूज़ में आपने देखा होगा कि kumaununiversity में भी इंटीग्रेटेड बीएड यहाँ पे चालू किया जा रहा है, तो उसके लिए कहीं ना कहीं ये एग्ज़ाम आपको पास करना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हैं uttarakhand की बात करें तो department of education, Birla campus, H N B Garhwal university Srinagar, Pauri Garhwal uttarakhand. तो यहाँ पे ये बी ए बी एड ऑफर कर रहे हैं, बी एस सी बी एड भी ऑफर कर रहे हैं और बी कॉम बी एड भी ऑफर कर रहे हैं, जिसके अंदर सी टू का बाइफर्केशन देख सकते हैं, फिफ्टी सीट्स आपकी बी ए बी एड के अंदर हैं और अगर बात करें बी एस सी बी एड में फिफ्टी सीट है और फिर आपका बी कॉम बी एड में फिफ्टी सीट है।
तो टोटल 150 सीट यहाँ पे हैं। ये एक आपकी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, जो गढ़वाल यूनिवर्सिटी है आपकी एच एन बी, ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। जबकि kumaununiversity की बात करें तो ये आपकी स्टेट यूनिवर्सिटी है। तो इसके अंदर भी कहीं ना कहीं आपकी न्यूज़ वगैरह में आपने देखा ही होगा कि तो इसके अंदर भी इंटीग्रेटेड कोर्स चालू किया जा रहा है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में यहाँ पे रखना है। ये अलग-अलग सिटीज़ का आप देख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, uttarakhand का भी देख सकते हैं और इसके अलावा अदर सिटीज़ में कहाँ कहाँ पे कितनी सीट ऑफर की गई है ये सारा डेटा आपको इसके अंदर मिल जाएगा, जिसमें सभी स्टेट्स का आपको डेटा दिया गया है। ठीक है, देखिए यहाँ पे दिया भी है, अब मैं नीचे ज़रा देखा, इसमें uttarakhand में देखिए kumaununiversity आपका दिया गया है। बेसिकली वो सेंट्रल की लिस्ट थी, ये यहाँ पे आपकी स्टेट यूनिवर्सिटी की लिस्ट है, तो kumaununiversity भी इसके अंदर लिस्टेड है। तो आपको सभी को अगर आपका एडमिशन आपको करना है तो इसके लिए आपको ये जो एग्ज़ाम है वो आपको पास करना पड़ेगा। ठीक है बात, तो ये सारी लिस्ट आप इसके अंदर देख सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग प्रिपरेशन इसकी स्टार्ट कर सकते हैं। चलिए, तो ये सारी चीज़ें हमने आप डिस्कस करी हैं आपके साथ में। इस पीडीएफ को मैं आपको, अ, टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, तो वहाँ से आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। उसके लिए आपको बस हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसको आपको ज्वाइन करना है और वहाँ पे आपको सारा कंटेंट मिल जाएगा। सो गाइज, इतना था इस वीडियो के अंदर। अगर कोई किसी तरह का कोई कन्फ्यूजन होता है तो आप कमेंट्स बॉक्स के अंदर भी पूछ सकते हैं, और उसके अलावा आप यहाँ पे, अ, कोई और आपकी अगर क्वेरीज है तो उसके लिए मेरे व्हाट्सअप नंबर पे भी आप मैसेज छोड़ सकते हैं। सो गाइज, आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye.